हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग दोस्तों TGT PGT के College Allotment के बाद आगे का क्या प्रोसेस है। बहुत सारे स्टूडेंट लगातार ये कमेंट कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि सर बताइए इसमें अब आगे हमें क्या करना है, अब आगे की प्रक्रिया कुछ समझ नहीं आ रही है। तो आपको बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी यहाँ पर दी जाएगी, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हेलो बच्चों, क्या आपको अंग्रेजी बोलने में हिचकिचाहट होती है? क्या आप अंग्रेजी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं? अगर आपको अंग्रेजी पर पूरी पकड़ चाहिए तो गुड न्यूज़ आ चुकी है। डाउटनट लेकर आ गया है इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, वो भी हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए। इंडिया के टॉप टीचर्स आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे। अब हर बच्चा बोलेगा फर्राटेदार इंग्लिश। और इस कोर्स के अंत में आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। इंडिया के टॉप टीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। टोटल क्वालिटी कंटेंट मिलेगा, वो भी बहुत ही कम प्राइस में। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो ये है दोस्तों माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट। टीजीटी और पीजीटी दोनों का College Allotment जारी हो गया है। अभी थोड़ी देर पहले ही पीजीटी की मेरिट लिस्ट को भी वेबसाइट पर डाल दिया गया है। तो पीजीटी वाले भी अभ्यर्थी अब अपना नंबर चेक कर सकते हैं कि उनका कितना नंबर है रिटर्न में। उसके बाद बीएड, एमएड, पीएचडी का भारांक वगैरह जो है तो वो भी डाल दिया गया है। बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि पीजीटी वाले छात्र अपना नंबर कैसे देख पाएंगे, तो मेरिट लिस्ट से आप देख पाएंगे। और टीजीटी का तो पहले ही मेरिट लिस्ट डाल दिया गया था, आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसकी नोटिस यहाँ पर है। और College Allotment सबका हो ही गया है, आप लोगों ने देख ही लिया होगा। पीजीटी का अलॉटमेंट का नोटिस यहाँ पर है। एक समस्या आ रही थी बहुत सारे छात्रों को, College Allotment में छात्रों को ये नहीं पता चल पा रहा था जो संस्था आवंटित है वो किस ज़िले में है। तो बहुत सारे छात्रों ने ये शिकायत की थी, क्योंकि एक ही नाम से बहुत सारे कॉलेज होते हैं और अलग अलग ज़िलों में भी एक ही नाम से बहुत सारे कॉलेज होते हैं, तो कन्फ्यूज़न हो रहा था। तो हमने भी इस बात को उठाई थी और चयन बोर्ड ने इसमें अपडेट कर दिया है। अब जो आप नया College Allotment वाली नोटिस डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपका ज़िला भी शो होगा, जैसा कि मैं आपको एक दिखा भी देता हूँ। तो देखिए ये है पीजीटी बालक वर्ग शारीरिक शिक्षा आवंटित संस्था में, देखिए अब साफ साफ लखनऊ लिखा गया है। तो पहले ये नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से छात्र खासा परेशान थे। मैंने काफ़ी यहाँ पर कोशिश की थी आप लोगों के कन्फ्यूज़न को दूर करने की, और कॉलेजों के लिस्ट भी मैंने आपको प्रोवाइड की थी अपने टेलीग्राम चैनल पर, जो लोग ज्वाइन हैं उनको पता है। लेकिन अब ऑफिशियली इस समस्या को दूर कर दिया गया है। तो अब बात करते हैं कि College Allotment के बाद का प्रोसेस क्या है। पहले बात कर लेते हैं पीजीटी का। तो पीजीटी के सभी चयनित छात्रों ने अपना College Allotment देख ही लिया होगा। अब आपको पता भी है कि आपको कौन सा ज़िला मिला है। तो अब आगे आपको कुछ खास करने की ज़रूरत नहीं है। पहली चीज़ दोस्तों, कुछ छात्र ये पूछ रहे थे कि ज्वाइनिंग लेटर चयन बोर्ड कब देगा। तो चयन बोर्ड ज्वाइनिंग लेटर नहीं देता है, ये आपको क्लियरली समझ लेना है।
जो भी दोस्तों आपका पैनल है, पीजीटी की पहले मैं बात कर रहा हूँ, तो पीजीटी का जो पैनल है वो मेल के थ्रू चयन बोर्ड संबंधित जिलों के डीआईओएस को भेज देगा। पैनल वही जो सेलेक्टेड स्टूडेंट का लिस्ट है जिनका कॉलेज आवंटन हो गया है, तो मेल के थ्रू वो भेज दिया जाएगा। अगले एक दो दिनों में ही उम्मीद है कि संबंधित जिलों के डीआईओएस को भेज दिया जाएगा और आप जाकर अपने डीआईओएस से संपर्क कर सकते हैं तीन चार दिन के बाद, यानी दिवाली के जस्ट बाद। जैसे ही उनको मेल मिल जाएगा उसके बाद आप उनसे मिल लीजिएगा, बात कर लीजिएगा और वहाँ पर जो बाबू होते हैं उनके थ्रू सारी चीज़ें आपकी हो जाएंगी और आपको वहीं से ज्वाइनिंग लेटर भी मिलेगा। अगर आप ज्वाइनिंग लेटर का इंतज़ार करेंगे अपने घर पे तो इस कंडीशन में लेट भी हो सकता है। जो आपने करस्पॉन्डेंस एड्रेस भरा था अपने फॉर्म में उस पर ज्वाइनिंग लेटर भेजा जाएगा डीआईओएस ऑफिस से, लेकिन अब ये डीआईओएस ऑफिस पर डिपेंड करता है कि कब भेजते हैं, कितनी जल्दी भेजते हैं और जो आपके एरिया का पोस्ट ऑफिस है वहाँ से आपको कितना जल्दी मिलता है। तो इस प्रोसेस में डिले भी हो सकता है, दस पंद्रह दिन, एक महीना भी लग सकता है। तो ज्वाइनिंग लेटर का आपको इंतज़ार नहीं करना है, आपको डायरेक्टली अपने डीवाईएस ऑफिस पर जाकर बाबू से मिलना है, क्लर्क वगैरह वहाँ पर होंगे और आपको वहाँ पर पूरा प्रोसेस बता दिया जाएगा। चूँकि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया है और आपने इंटरव्यू दे लिया है, अब आपको ज्वाइनिंग लेटर ही लेना है, तो आपको अब कुछ खास करना नहीं है। ज्वाइनिंग लेटर लीजिए, उसके बाद जाइए अपने कॉलेज में और वहाँ पर ज्वाइन करिए। वहाँ पर भी मैनेजमेंट के द्वारा एक मैनेजर आपका ज्वाइनिंग लेटर इशू करेगा कि आप यहाँ पर ऑफिशियली ज्वाइन कर रहे हैं। तो कॉलेज में जाकर प्रिंसिपल से मिलिए, वहाँ पर मैनेजर के थ्रू आपको एक और ज्वाइनिंग लेटर मिलता है और आपका पूरा प्रोसेस हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि भर्ती प्रक्रिया अब ये पूरी हो गई है, अब कुछ खास इसमें बचा नहीं है, सिर्फ कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं और आपको बस जाके ज्वाइन करना है। तो आगे का प्रोसेस सिंपल है, कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप हमसे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं या फिर आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दिया गया है। कोई सवाल हो तो आप हमसे वहाँ पर डायरेक्टली भी पूछ सकते हैं। चलिए बात करते हैं टीजीटी का। तो टीजीटी का दोस्तों आपको पता ही है कि डॉक्यूमेंट तो ऑनलाइन अपलोड हो गए और संस्था आवंटन हो ही गया है, लेकिन अभी तक ऑफलाइन वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स का नहीं हुआ है। तो ये पहली बार ऐसा हुआ है कि इस तरह का प्रोसेस अपनाया गया है। चूँकि इस बार चयन बोर्ड काफ़ी जल्दी जल्दी काम कर रहा था और इकतीस अक्टूबर तक ही सब कुछ कंप्लीट करना था, सुप्रीम कोर्ट का काफ़ी प्रेशर था, तो अभी तक ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराया गया। तो इसमें अब दो ऑप्शन हैं। इसमें अभी मैं हंड्रेड परसेंट क्लियर नहीं हूँ कि किस तरह से आगे का प्रोसेस होने वाला है, लेकिन दो तरीके हैं, इन्हीं में से कोई एक होगा और आप चैनल के थ्रू जुड़े रहेंगे तो आपको आगे की पूरी जानकारी मिलती रहेगी, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। पहला क्या हो सकता है कि अगले एक दो दिनों में चयन बोर्ड एक नोटिस जारी करके बताए कि आपका इस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। तो अगर ये वाला प्रोसेस हुआ तब एक लिस्ट आ जाएगी और उसके हिसाब से आपको जाना होगा चयन बोर्ड पर और ऑफलाइन आपको अपने सभी डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं, एकेडमिक, आपके रिजर्वेशन वाले और मेडिकल सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, यानी सब कुछ लेकर जाना है और अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेना है। और यदि ऐसा नहीं होता है तो आपका भी जो पैनल है वो संबंधित जिलों के DIOS को भेज दिया जाएगा। और इसमें ये हो सकता है कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वही डीआईओएस ऑफिस से ही करा लिया जाए, जिम्मेदारी दी दिया जाए डीआईओएस को, और वहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराकर रिपोर्ट लगा दिया जाएगा उनके द्वारा चयन बोर्ड को कि हमने इनका वेरिफिकेशन कर लिया, सब कुछ ठीक है। और उसके बाद आपको ज्वाइन लेटर वहाँ से मिल जाएगा और फिर आप कॉलेज जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे कॉलेज पर तो एक बार और वेरिफिकेशन होता ही है, पहले भी होता था, अभी भी होगा। जब आप ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर प्रिंसिपल मैनेजमेंट के थ्रू आपका एक बार डॉक्यूमेंट्स चेक किया जाता है और इन्हीं में से दो एक ऑप्शन होने वाले हैं, या तो एक दो दिन में नोटिस जारी करके आपका वेरिफिकेशन करा लिया जाए, या फिर कॉलेज के थ्रू या डीआईओएस ऑफिस के थ्रू ही आपका वेरिफिकेशन करवा कर रिपोर्ट ले लिया जाए। क्योंकि एक बार तो चयन बोर्ड ने डॉक्यूमेंट्स आपके अपलोड करवा ही लिए हैं, वो अपना वेरिफिकेशन करते रहेंगे धीरे धीरे। अब तो सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गई हैं तो कोई समस्या नहीं आएगी। कहीं कोई समस्या आती है तो फिर उन छात्रों से उनका डॉक्यूमेंट्स मांगा भी जा सकता है। तो जो भी होगा जल्द ही क्लियर हो जाएगा। और दिवाली आने वाली है, आपको ढेर शुभकामनाएं, बधाई चयनित छात्रों को। और अब चयन बोर्ड बंद भी हो जाएगा तो अब लगता है कि जो भी चीज़ें होंगी दिवाली बाद ही होंगी, तो आप टेंशन ना लें, जैसा भी होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो यही थी दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। और एक नोटिस और अभी बची हुई है, पीजीटी का कट ऑफ अभी नहीं जारी हुआ है, वो भी एक दो दिन में जारी हो जाएगा। आज मेरिट लिस्ट आ गई पीजीटी की, जल्द ही कट ऑफ भी आ जाएगा। टीजीटी की सभी नोटिसें जारी हो गई हैं। तो यही थी इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.